मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को आसानी से दूर करेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं राशिफल की पंचांग के साथ में। तो दिन है शनिवार का, तारीख है 25 नवंबर 2023, कार्तिक शुक्ल त्रयोदशी पर चंद्रमा मेष राशि और अश्विनी नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा सात, शुभ रंग रहेगा सिलेटी, शुभ दिशा रहेगी ईशान, राहु काल रहेगा सुबह नौ बजे से साढ़े दस बजे तक का, रवियोग रहेगा दोपहर को दो बजकर छप्पन मिनट से लेके अगले दिन सुबह छः बजकर बावन मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा दोपहर में ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह अट्ठाईस तक का। विशेष क्या है, वैकुंठ चतुर्दशी है, खास दिन है हरि और हर के पूजन का। ये वो दिन है जब भगवान विष्णु ने अपना कमल नयन जो है वो देवाधिदेव महादेव पर काशी में चढ़ा दिया था, अपना नयन निकाल के, और इसी दिन विश्वेश्वर व्रत कहा गया है। विशेष दिन है देवाधिदेव महादेव के पूजन का, और जो हमारा स्पेशल उपाय है वो भी देवाधिदेव महादेव से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको जीवन के हर क्षेत्र में कैसे सफलता मिलेगी, उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों सेहतमंद महसूस करेंगे, सामाजिक काम हाथ में हाथ बटाएंगे, व्यापार में विस्तार से लाभ होगा, आर्थिक लाभ के योग हैं, दोस्तों के साथ में शाम अच्छी बीतेगी। उपाय ये करेंगे कागज़ पर नीले पेन से श्रीम लिखकर पर्स में रखें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। धैर्यशीलता में कमी आएगी, आर्थिक फैसले बहुत सोच समझ करके लें, धन हानि के योग हैं, दोस्तों का सहयोग मिलेगा, जीवन साथी से <coughs> मतभेद के योग हैं। उपाय ये करेंगे किसी वृद्ध भिखारी को उड़द दान करें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। तीसरी राशि मिथुन यानी जमुना की बात करेंगे। संपत्ति संबंधित काम आसानी से पूरे होंगे, फैसले लेने में कुछ परेशानी आएगी, मन में तनाव रहेगा, नींद पूरी ना होने से शरीर में सुस्ती रहेगी। उपाय ये करेंगे धार्मिक चित्र पर काजल चढ़ाएं, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। नए काम सफल रहेंगे, यात्रा के योग हैं, शत्रु पराजित होंगे, धन लाभ के योग हैं, मित्रों से मुलाकात लाभकारी साबित होगी, प्रेम जीवन रसिक रहेगा। उपाय ये करें कि पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाएं, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। सेहत ठीक रहेगी, धर्म में रुचि बढ़ेगी, संतान की तरक्की के योग हैं, छात्र सफल रहेंगे, घर में सुख शांति रहेगी, रिश्तेदारों से मुलाकात सुखद रहेगी। उपाय ये करें कि काले रंग के कपड़े पहने, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। सेहत पर ध्यान दें, भाषा और व्यवहार पर ध्यान दें, कमाई की अपेक्षा खर्च ज़्यादा होंगे, दाम्पत्य में संतोष का अनुभव होगा, कारोबारी यात्रा लाभप्रद रहेगी। उपाय ये करेंगे जेब में सिक्के रखें, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला।
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। खान पान में रुझान बढ़ेगा, कारोबार में उन्नति होगी, बड़े धन लाभ के योग हैं, मांगलिक कामों में शामिल होंगे, रिश्तेदारों से मिलकर आनंद आएगा। उपाय ये करें कि गरीब बच्चों में काली द्राक्ष यानी कि काली किशमिश दान करें। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। बेरोजगारों को नौकरी मिलने के योग हैं, विपरीत लिंगी मित्र से लाभ होगा, मित्रों के साथ में घूमने फिरने जाएंगे, दाम्पत्य में संतोष रहेगा, माता सहयोग करेंगी। उपाय ये करेंगे पूजा घर में पीपल का पत्ता चढ़ाएं, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। अस्वस्थ महसूस करेंगे, निवेश की योजना बनाएंगे, अत्यधिक व्यस्तता रहेगी, धन लाभ के योग हैं, दफ्तर के काम सफल रहेंगे, दाम्पत्य सुख में रहेगा। उपाय ये करेंगे किसी भी रूप में काली मिर्ची का सेवन करें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। कामकाज में सफल रहेंगे, कारोबारी यात्रा लाभ देगी, कारोबार की चिंता रहेगी, कमाई में बाधा आएगी, दैनिक खर्च बढ़ेंगे, संतान से सुख प्राप्त होगा। उपाय ये करें कि बालकनी या छत पर तेल का दीपक करें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। मन में भ्रम रहेगा, लोगों का व्यवहार ठेस पहुंचाएगा, कारोबारी यात्रा के योग हैं, दफ्तर में अधिकारियों से मतभेद के योग हैं, छात्रों को सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि काली सरसों कर्पूर से जलाकर धूप करें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। बारहवीं राशि <coughs> बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। मन में बेचैनी रहेगी, आर्थिक स्थिति कमजोर रहेगी, कार्यक्षेत्र में बाधा आएगी, नौकरी में अफसर सहयोग करेंगे, आर्थिक विषयों में संभल कर निर्णय लें। उपाय ये करें कि किसी धर्मस्थल में लोहबान की अगरबत्ती जलाएं, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो जीवन के हर क्षेत्र में विजय दिलवाएगा आपको। देखिए खास दिन है, ये विश्वेश्वर व्रत का दिन है, ये खास दिन है, बड़ा विशेष दिन, ये दिन है वैकुंठ चतुर्दशी का खास दिन है, देवाधिदेव महादेव के और भगवान विष्णु के पूजन का ये खास दिन है जब कमल का प्रयोग किया जाता है। तो ऐसे में क्या करें, जीवन के हर क्षेत्र में विजय पाने के लिए कमल का फूल अपनी आंखों से स्पर्श करवाकर शिवलिंग पर चढ़ाएं और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम कमल नयनम नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, जीवन के हर क्षेत्र में निश्चित सफलता मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।